जय हिंद दोस्तों। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ में कुछ ऐसे पॉइंट्स शेयर करने जा रहा हूँ जिसकी मदद से आप अपने amplifier के लिए परफेक्ट speakers को परचेज कर सकते हैं, या फिर हम दूसरे तरीके से ये भी बोल सकते हैं कि speakers को खरीदते समय आपने किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है अगर आपके पास एक amplifier है। और अगर आपके पास में speakers हैं और आप एक amplifier लेना चाह रहे हैं, तब भी आप इस वीडियो में बताए गए पॉइंट्स पर ध्यान देंगे तो आपको खुद ही पता लग जाएगा कि अगर आप एक amplifier लेना चाहते हैं अपने speakers के लिए तो आपको किन बातों का ध्यान रखना है। सो, इस वीडियो में मैं आपको यही सब चीज़ें बताने जा रहा हूँ। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हैं audio Guruji and audio Guruji channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो, चलिए शुरू करते हैं। सो, सबसे पहला जो पॉइंट है ना, वो कोई टेक्निकल पॉइंट नहीं है, बट आपने इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि आपका बजट कितना है, क्योंकि जब तक आप एक बजट को डिसाइड नहीं करते हो अपने माइंड में, पहले थोड़ा बहुत ऊपर नीचे सबका चलता है, बट अगर आपने कोई बजट डिसाइड नहीं किया है ना, तो आपको कोई भी चीज़ खरीदने में बहुत ज़्यादा मुश्किल होगी। मान लेते हैं आपने एक speakers का डेमो लिया है, अब वो speakers तो भैया आपको बड़े पसंद आ गए, आपको बहुत अच्छी लगी, यार दमदार आवाज़ है इन speakers की, बट जब आपने उनका प्राइस पूछा तो उनका प्राइस है एक लाख रुपए का और आपका इतना बजट नहीं है, तो यहाँ पर सीधी सी बात है कि आप उन speakers को परचेज नहीं कर पाओगे। और जो speakers इससे सस्ते होंगे, यानी कि आपने वहीं पर एक पचास हज़ार वाले स्पीकर देखे, अब एक लाख और पचास हज़ार वाले speakers में देखो कुछ ना कुछ तो डिफरेंस होगा, इसीलिए उसके प्राइस के अंदर फर्क है। बट जब आपने पहले एक लाख वाले speakers को सुन लिया है ना, तो आपको पचास हज़ार वाले speakers अच्छे नहीं लगेंगे। यहाँ पर आके आप कंफ्यूज हो जाओगे कि भैया करें तो करें कैसे। सो पहले आप अपना बजट डिसाइड कीजिए कि भैया हमने इस बजट के आसपास की चीज़ लेनी है, फिर आप उन्हें ढूंढना शुरू कीजिए। देखिए सेकंड चीज़ जो आपने देखनी है वो आपने ये देखना है कि आपने जो speakers लेने हैं वो किस टाइप के speakers लेने हैं। speakers में काफ़ी सारी वैरायटीज आती है, फ्लोर स्टैंडिंग्स आते हैं, फ्लोर स्टैंडिंग्स के अंदर भी काफ़ी सारे अलग-अलग तरीके के speakers होते हैं, किसी में चार ड्राइवर होते हैं, किसी में दो होते हैं, किसी में सिंगल होता है। या फिर आपने बुक शेल्फ लेने हैं तो बुक शेल्फ के अंदर भी अलग-अलग साइजेस आते हैं एंड थ्री वे भी आते हैं, टू वे भी आते हैं, ड्राइवर का क्या साइज़ है, ये सब चीज़ें मैटर करती हैं। तो आपने डिसाइड करना है कि आपको जो speakers चाहिए हैं या फिर आपने जो speakers लेने हैं वो किस टाइप के लेने हैं। हर एक ज़रूरत के लिए अलग स्पीकर होते हैं। मोस्टली अगर आप स्टीरियो का सेटअप कर रहे हैं तो वहाँ पर आपके फ्लोर स्टैंडिंग स्पीकर या फिर बुक शेल्फ स्पीकर चलते हैं। अभी आपने देखना है कि आपका जो लिसनिंग का तरीका है, जो आप सुनते हैं, जो, जो भी आपकी पसंद है वो क्या है, आपने स्पीकर उसी हिसाब से डिसाइड करना है। मान लो आपको काफ़ी लाउड म्यूजिक पसंद है, बेस वगैरह चाहिए आपको अच्छी, तो आप फ्लोर स्टैंडिंग स्पीकर की तरफ जाओगे। आपको एक अच्छा क्वालिटी म्यूजिक चाहिए है, बहुत ज़्यादा धूम धड़ाका नहीं चाहिए है, ऐसे में आप बुक शेल्फ की तरफ जाओगे। सो आप अपने माइंड में पहले एक ये चीज़ सेट कर लीजिए कि आपको जो भी speakers लेने हैं वो किस टाइप के लेने हैं, फिर आप उनके ऊपर सर्च करना शुरू कीजिए और बाकी की आगे की जो बातें हैं वो भी ध्यान में रखनी है, जो कि मैं आपको एक एक करके बता रहा हूँ। तो सेकेंडली आपने ध्यान देना है कि आपको किस टाइप के speakers चाहिए हैं। तो चलिए तीसरे पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। जो तीसरा पॉइंट है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि आपने ध्यान रखना है, और वो है impedance.
यानी कि आपके स्पीकर, जो भी आप स्पीकर्स लेना चाह रहे हैं, वो कितने ओम्स के हैं। अब ये डिसाइड कैसे करना है? ये डिसाइड करना है आपने अपने amplifier की स्पेसिफिकेशंस को देख के कि आपके amplifier की स्पेसिफिकेशन के हिसाब से वहाँ पर क्या मेंशन किया गया है कि इस amplifier पर कितने से कितने ओम्स तक के स्पीकर्स चल सकते हैं और उसी के हिसाब से आपने ये डिसाइड करना है। अभी कुछ एम्पलीफायर्स में मेंशन किया गया होता है कि फोर टू सिक्सटीन ओम्स, तो इस कंडीशन में सीधा सा मतलब है कि चार ओम से लेकर सोलह ओम्स तक के स्पीकर्स आप उस amplifier पर यूज़ कर सकते हो। इसी तरीके से अगर आपके amplifier पे दिया गया है सिक्स टू सिक्सटीन, तो इसका मतलब हो गया छः ओम से लेकर सोलह ओम्स तक के स्पीकर आप चला सकते हो। अगर आपके amplifier पे मेंशन किया है एट टू सिक्सटीन, तो मतलब आठ ओम से लेकर सोलह ओम्स तक के स्पीकर आप इस पर चला सकते हो। और कुछ एम्पलीफायर्स में ना अलग तरीके से लिखा गया होता है, उसमें क्या दिखा होगा आपको कि एक amplifier है उस पर लिख दिया होगा मिनिमम लोड फोर ओम्स। तो यहाँ पर कुछ लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार स्पीकर्स कितने ओम्स के लगाए हम इसके ऊपर। तो इसका सीधा सा मतलब क्या हो गया कि वहां मेंशन किया गया है फोर ओम्स मिनिमम लोड है, तो चार ओम जो है ना वो चार ओम कम से कम लोड है जो कि आपका amplifier बर्दाश्त कर सकता है। तो मतलब चार ओम से नीचे के स्पीकर्स आपने नहीं लगाने हैं, उससे ऊपर के स्पीकर्स आप लगाना चाहो तो लगा सकते हो, वो कोई भी लगाओ आप, कोई दिक्कत नहीं है। इसी तरीके से आपके amplifier पे अगर खाली दिया गया है छः ओम, तो मतलब आप छः ओम से नीचे नहीं जा सकते, ऊपर आप जाओ कोई टेंशन नहीं। इसी तरीके से आठ ओम दिया गया है खाली, तो आठ ओम से नीचे के स्पीकर्स का लोड आप अपने amplifier पर नहीं डाल सकते हो। अभी इससे फ़र्क क्या पड़ता है ये भी हमें पता होना चाहिए कि मान लेते हैं कि आपके amplifier पर लिखा हुआ है मिनिमम स्पीकर लोड फोर ohms, तो यहाँ पर साथ में अगर आप उसकी पावर आउटपुट की तरफ देखोगे ना तो वहां पर यह भी मेंशन होगा कि जब आप अपने उस amplifier पर फोर ओम्स का स्पीकर लोड डालते हैं तो वो 200 वाट्स की आउटपुट देता है। ये कोई एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है, ये एग्जांपल दे रहा हूं मैं आपको। और अगर आप उसी amplifier पर छः ओम के स्पीकर लगाते हो तो उसकी वाटेज जो है ना वो कम हो जाती है, आउटपुट जो है वो कम हो जाती है। आप आठ ओम का स्पीकर लोड डालोगे तो वो और ज़्यादा कम हो जाएगी। तो ऐसी कंडीशन में आप ये ध्यान में रखते हुए चलें कि आपके amplifier की स्पेसिफिकेशन क्या है, और अगर आपका amplifier फोर ओम के स्पीकर लोड को हैंडल कर सकता है तो आप फोर ओम्स के स्पीकर लोगे तो ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि आउटपुट ज़्यादा मिलेगी आपको। बट मोस्टली जो स्पीकर्स हैं होम ऑडियो के अंदर खासकर मैं कहूँगा वो आपको सिक्स और एट ओम्स के स्पीकर्स ज़्यादा मिलते हैं। सो आपने impedance का ध्यान देना है कि आपके amplifier के अकॉर्डिंगली आपने स्पीकर्स को लेना है, जो आपका amplifier है वो कितना लोड हैंडल कर सकता है, तो आपने अपने स्पीकर्स जो लेने हैं वो उतने ही ओम्स के लेने हैं। देन उसके बाद आ जाती है हमारी पावर रेटिंग कि आप जो स्पीकर्स ले रहे हैं उसकी पावर रेटिंग क्या है। मान लेते हैं कि आपका amplifier जो है वो 50 वॉट पर चैनल देता है एट ओम्स के स्पीकर लोड पर, तो आप जो स्पीकर्स खरीद रहे हैं उसकी जो हैंडलिंग है 50 वॉट से ज़्यादा होनी चाहिए, जिससे कि आपके स्पीकर्स की जो वॉइस कॉइल है वो गर्म नहीं होगी और स्पीकर आपका जल्दी ख़राब भी नहीं होगा। बट यहाँ पर मैं आपको ये भी कहना चाहूँगा कि जो स्पीकर्स ख़राब होते हैं हमारे, वो ओवर पावर की वजह से कम खराब होते हैं और कम आउटपुट देने की वजह से ज़्यादा खराब होते हैं। मान लेते हैं कि आप speakers ले रहे हो, वहाँ पर जो पावर हैंडलिंग दी गई होती है, वहाँ पर हमें मेंशन किया गया होता है कि minimum 25 watts, maximum 150 watts. So आपने 25 वॉट जो मिनिमम आपके speakers में दिया गया है, उससे नीचे का amplifier नहीं लगाना है वहाँ पर, आपने उससे ऊपर का ही amplifier लगाना है। एटलीस्ट मैं तो ये कहूँगा कि अगर आपके speakers पे मेंशन किया गया है कि मिनिमम 25 वॉट्स, तो आप कम से कम उस पर 15 वॉट या 20 वॉट ऊपर का amplifier लगाएं, जिससे कि एक हेडरूम भी क्रिएट हो जाए और आपके amplifier में क्लिपिंग का चक्कर ना पड़े, जिसकी वजह से स्पीकर खराब हो जाते हैं। सो फ्रेंड्स, अगली चीज़ जो आपने देखनी है वो है आपके speakers की sensitivity. ये भी काफ़ी ज़्यादा मैटर करती है। तो आप अगर अपने speakers की स्पेसिफिकेशन देखेंगे, वहाँ पर आपको sensitivity दी गई होगी, एग्जाम्पल के तौर पर दिया गया होगा 89 dB at the rate 1 watts from 1 metre. तो इसका क्या मतलब होता है कि जब ब्रांड्स अपने speakers की sensitivity को चेक करते हैं, उस टाइम वो अपने speakers पर एक वॉट की पावर देते हैं और जो माइक्रोफोन होता है जो कि मेजर करता है कि ये कितनी sensitivity के speakers हैं, उन्हें एक मीटर डिस्टेंस पर रखा गया होता है। तो जो भी sensitivity आपको वहां पर मेंशन की गई है, सपोज 89 डीबी की गई है, तो उसका मतलब है कि एक वॉट की पावर जब उन्होंने अपने स्पीकर में दी और एक मीटर की दूरी से जब उसे नापा है, तब उन्हें 89 डीबी की sensitivity मिली। अब sensitivity जितनी ज़्यादा आपको मिलेगी ना, आपके लिए उतना अच्छा है, क्योंकि sensitivity का बेसिक जो फंडा है वो ये है कि sensitivity जितनी ज़्यादा हाई होगी ना, आपका स्पीकर जो है वो उतना लाउड होगा, और जितना लाउड होगा तो आपको कम वॉटेज के अंदर भी आउटपुट जो है वो लाउड मिलेगी। अगर आपके amplifier की पावर रेटिंग बहुत ज़्यादा नहीं है, इस कंडीशन में हाई sensitivity वाले speakers आपके amplifier के लिए काफ़ी अच्छे रहते हैं, क्योंकि उनकी sensitivity हाई है। तो आपका amplifier अगर उन्हें बहुत ज़्यादा पावर नहीं भी दे रहा है ना, तब भी वो इनफ लाउड वर्क करेंगे, अपना काम चलाएंगे, वो एक अच्छी आवाज़ आपको निकाल कर दे देंगे। तो आप इस चीज़ का भी थोड़ा सा ध्यान रखें कि आपके speakers की sensitivity कितनी है। तो sensitivity के ऊपर वैसे तो पूरी वीडियो बनाई जा सकती है इस टॉपिक के ऊपर। अगर आप पूरी वीडियो चाहते होंगे, इसकी पूरा समझना चाहते हैं तो मुझे कमेंट कीजिएगा। अगर कमेंट्स आपके आते हैं लोगों के, तो मैं उसके ऊपर भी एक डेडिकेटेड पूरी वीडियो बनाकर आपको दिखा दूंगा कि sensitivity एक्चुअल में कैसे वर्क करती है, किस तरीके से हमें नापना है इसे, जो भी जानकारी है sensitivity के बारे में वो डिटेल में मैं आपको बता दूंगा। देन इसके बाद आपने ध्यान रखना है फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स का, कि आपके speakers का फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स क्या है। मोस्टली जो हमारे कान है, यानी कि जो इंसानी कान है, ये 20 हर्ट्ज से लेकर 20 किलो हर्ट्ज तक की फ्रिक्वेंसी को सुन सकते हैं। ये भी कोई एग्जैक्टली ऐसे फिक्स नहीं होता, क्योंकि एज के हिसाब से ये अलग अलग होता रहता है। जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है तो ये जो हेयरिंग पावर है ये कम होनी शुरू हो जाती है। बट नॉर्मली जो है वो 20 हर्ट्ज से लेकर 20 किलो हर्ट्ज तक के फ्रिक्वेंसी को इंसान के जो कान हैं वो सुन सकते हैं। तो आपके speakers का जो फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स है वो मोस्टली आपको इसी फ्रीक्वेंसी रेंज में दिया गया होता है 20 टू 20 किलो हर्ट्ज के अंदर। बट जो अच्छे ब्रांड हैं, कुछ अच्छे मॉडल्स हैं, इनमें फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स आपको अलग भी मिल सकता है। ट्वेंटी हर्ट्स की जगह वो और ज़्यादा लो भी हो सकता है और ट्वेंटी किलो हर्ट्स की जगह वो और ज़्यादा हाई भी हो सकता है। यानी कि मिनिमम ट्वेंटी टू ट्वेंटी किलो तो होनी ही चाहिए। बाकी ट्वेंटी से नीचे जितनी होगी उतना भी अच्छा है और ट्वेंटी किलो से ऊपर जितनी होगी उतना भी ज़्यादा अच्छा है। सो फ्रेंड्स, ये कुछ बातें हैं जो कि आपने ध्यान में रखनी है जब भी आप speakers को परचेज करने लगे हो, परचेज करने के बारे में सोच रहे हो। अगर आपकी कुछ और भी सवाल हैं तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि उनका जवाब मैं आपको दे सकूं। अगर उस टॉपिक पर कोई डिटेल्ड वीडियो बनती होगी तो मैं पूरी वीडियो बनाकर भी आपको बता दूंगा। अगर इसके ऊपर वीडियो नहीं बनाई जा सकती होगी तो मैं आपके उस कमेंट का जवाब कमेंट के रास्ते ही दे दूंगा। सो होप वीडियो आपको सही लगी होगी, कुछ समझ में आ गया होगा आपको। बाकी इस वीडियो में इतना ही था। अगर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस भी आपको मिलती रहें। और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ में जो कि इसी टाइप का इंटरेस्ट रखते हैं। मैं आपको मिलूंगा अब अगली वीडियो में। अभी के लिए आपसे इजाज़त चाहूँगा। आप स्वस्थ रहें और मस्त रहें। जय हिंद दोस्तों।